जैसा कि आप जानते हैं कि कार्तिक मास में दीपदान का कितना महत्व है तथा तुलसी जी के साथ पीपल पथवारी की पूजा और दीपदान का भी बहुत महत्व है। पिछले वीडियो में हमने आपको तुलसी जी के कितने तार की बत्ती बनाई जाती है उसके बारे में जानकारी दी थी। अब हम जानते हैं कि पीपल देव और पथवारी माता की कितने तार की बत्ती और कैसे बनाएं। पीपल देव की तेरह तार की तेरह बाती बनाई जाती है। इसके लिए या तो आप तेरह तार का सूत इस तरह ले लें। हमने पाँच पाँच तार के दो गट्टे यानी कि दस तार तथा तीन तार का एक गट्टा लिया है, यानी सबको मिलाकर तेरह तार होंगे। अब इन सबको एक साथ लेकर किसी बड़ी कॉपी या किसी कार्डबोर्ड पर इस तरह से छह बार पूरा और एक बार आधा लपेटें। फिर इसे इस तरह से दोनों साइड से कट करके बत्तियों का साइज़ कट कर लें और उन्हें बांधते जाएं। इस तरह से आपकी pipal ki batti कुछ ही देर में तैयार हो जाएगी। pipal ki batti तेल में भिगोकर पूरे कार्तिक मास सुबह या शाम या फिर दोनों समय जला सकते हैं। इसी तरह पथवारी माता की बत्ती तैयार करें। पथवारी माता की बत्ती पांच तार की पांच बत्ती की एक बत्ती बनाई जाती है। इसके लिए इस तरह पांच तार का कच्चा सूत ले लें। यह पांच तार का सूत है तो इस तरह यह पांच तार की एक बत्ती हो गई। ऐसी हमको पांच बत्ती चाहिए जिन्हें मिलाकर एक बत्ती बनेगी। तो उसके लिए या तो हम ऐसे पांच गट्टे ले लें, फिर उन्हें इस तरह से मिलाकर बत्तियों के साइज़ में कट करते जाएं तो आपकी पथवारी माता की बत्तियां तैयार होती जाएगी। या फिर आपके पास एक ही गट्टा है तो आप किसी बड़ी कॉपी या कार्डबोर्ड पर इसे लपेटें। जितना बड़ा लपेटेंगे उतनी जल्दी बत्तियां तैयार होंगी। तो फिर इस पांच तार के सूत को चार बार पूरा और एक बार आधा लपेटें, फिर दोनों साइड से कट कर लें और उसके बाद बत्तियों का साइज़ कट करते जाएं। इस तरह से बहुत ही जल्दी और आसानी से आपकी सभी बत्तियां तैयार हो जाएंगी। इस कार्तिक मास पीपल देव और पथवारी माता आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करें। जय श्री राधे।